इस इस टैप से अपने कुछ ग्राफिस रहने वाले हैं इसके यहमगें बहुत नस्य अच्छे लगने इसके ग्राफिक्सन उसला हैं तो कटेशर इसको स्टारड तो भाई कुछ इस ट्राइप से अपनी गेम होने वाली है इस ट्राइप से कुछ इसका इंटरफेस रहने वाला है आज की वीडियो मेरे पास है एक्सबोक 360 512 GB वेरियंट होने वाला है अपना तो इसके अंदर मैं आपको गेम्स प्ले करके दिखाऊंगा क्या कौन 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 सी इसके अंदर गेम्स मैं प्ले करता हूं अब देखना वीडियो के अनदर और इसका प्रैस में वीडियो की activity मिलेगी आपको इसके अंदर और इसके अंदर controller अपना wireless रहने वाला तो फिर करते हैं बॉक्सिंग करते हैं फिर वीडियो और अपना यह adapter मिल जायागा power supply देने के लिए इसको और अपनी cable और अपना main चीज आजाती है अब यह अपना console कुछ इस टाइब से रहने वाला अपना है बहुत हैवी है इस टाइब से कुछ रहने वाला अपना एक्सबॉक 360 तो बाई अपने रिमोंड में यहां पर सैल डलते हैं सैल के थूँ चलता है अपना रिमोंड विपो इस टाइब से कुछ रिमोंड में सैल डलते हैं यहां इस टाइब से तो अभी हमने टीव में अपना Xbox Connect कर लिया है और सबसे पहले हमारी गेम रहने वाली है Ashes Cricket 2009 यह हमारी Cricket की गेम होने वाली इसके अंदर आपको 2009 के प्लेयर मिलेंगे तो चलते हैं फिर आपको दिखाते है गेम प्लेस का तो इस टायब से कुछ अपना गेम रहने वाला है तो करते हैं इसको इसको start और इसके graphics ही बहुत अच्छे है इसके यह आप graphics देखी सकते हो इसके इस टायब से अपने कुछ graphics रहने वाले है इसके अंदर इसमें सारे आपको old player मिलेंगे क्योंकि 2009 की गेम है Xbox 360 में हम केल रहे हैं इसको तो भाई अभी आपने cricket वाली gameplay तो देए के लिए अब हमारी जो second game होने वाली वह वह वाली अपनी need for speed shift यह इस game को play करके आपको दिखाते किस टैप से graphics होने वाले तो चलिए फिर play करते हैं इसको तो अब हम इसमें यह वाली डालने वाले तो निकालते हैं अपनी इसके अंदर से यहां से बटन आपको दबाओगे प्रेस करोगे तो यह इस टैप से निकलेगी अब लगाते हैं इसके अंदर अपनी वाली बटन को और इस वाले बटन को दोनों को साथ प्रेस करना पड़ेगा तब हमारा रिमोंट कनेक्ट हो जाएगा इसके अंदर कुछ इस टैप से इसको प्रेस करेंगे अब इसमें लाइट जलीगी शाहत तो भाई इस टैप से अपनी कुछ ग्राफिक्स रहने वाले हैं इसक इस टैप से कुछ रहने वाली है इस ग्राफिक्स बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखो अब देए कि सकते हो कुछ इस टैप से कुछ अपने ग्राफिक्स रहने वाले हैं और रिमोंट की वाइब्रेशन भी हो रही है इसके अंदर तो भाई अब अपनी जो लास्ट गेम रहने वाली है वो यह होने वाली है अब मार्वस अल्टिमेट तो इसको प्ले करते हैं आपको दिखाते हैं देखो भाई अपनी गेम प्ले हो चुकी है इस टैप से कुछ इसका इंटरफेस रहने वाला है चलते हैं अब अंदर दिखाते हैं इसमें कौन-कौन से आपको प्लेयर्स मिलने वाले हैं अफ्लाइन मोड पर स्टार्ट करते हैं आर्केड मोड हम घेलेंगे असके अंदर तो बाइं कुछ इस टैप से अपनी गेम होने वाली हैं से कुछ इसका इंटरफेस रहने वाला है लेते अपने प्लेयर्स कौन-कौन से इसमें होने वाले हैं इस्पाइडर्स अबने लिया अपना स्ट्राइरमेन और सेगंड देते हैं अपना क्याप्टन अमेरिका और थर्ड अपना हल्क तो भाई आपको इसके अंदर अपना ही रॉकेट में मिल जाता है जो कि अवेंजर्स में था मार्वल्स मूवी में अपना रॉकेट है और अपना इरन मैन अपना बंदूक से मार रहा है देखों अपना इस अपना बंदूक से मार रहा है देखों अपना इस अपना रॉकेट लेकर आगया पना इस गन अपनी तोप अपना रॉकेट आ चुका है तो भाई गेम प्ले आपने इसका देखी लिया और मैं आपको डिस्क्रिशन में नंबर दे दूँगा मैंने इसको कहां से पर्चिस करा अगर आप हमारी चैनल का नाम लेके जाते हो तो आपको मार डिस्काउंट मिल जाएगा तो भाई आज की वीडियो नहीं तक कि मिलते हैं ऐसी किसी बड़िया वीडियो में कर दो कर दो